नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे FILE Tool कितने प्रकार का होता है अकॉर्डिंग टू कट। जो FILE Tool है वह एक हैंड कटिंग टूल होता है जिस पर मल्टीपल टीथ बने होते हैं और इसका मटेरियल हाई कार्बन स्टील होता है। इसे FITTING SHOP या फिर मशीन शॉप में इस्तेमाल किया जाता है। वर्क पीस पर इसको रब किया जाता है और रबिंग करके वर्क पीस के ऊपर से जो सरप्लस मटेरियल होता है उसे रिमूव कर लिया जाता है। अब बात करते हैं जो FILE Tool है अकॉर्डिंग टू कट कितने प्रकार का होता है। सबसे पहले होता है single cut file. Single cut file में जो फाइल का फेस होता है वहाँ पर जो टीथ बने होते हैं वो डायगनली होते हैं और एक ही डायरेक्शन में होते हैं और एक दूसरे के वो पैरेलल होते हैं। और इसमें जो एंगल बनता है, जो टीथ का जो एंगल होता है फेस के एक्सिस के रिस्पेक्ट में, वो 60 डिग्री का होता है। इस प्रकार के फाइल को हार्ड मेटल पर इस्तेमाल किया जाता है फिनिशिंग पर्पज़ के लिए। और जब भी SINGLE CUT FILE से मटेरियल के ऊपर रबिंग की जाती है तो कम अमाउंट में मटेरियल रिमूव होता है और मटेरियल का जो सरफेस है वो स्मूथ बनता है। और एक प्रकार से जो SINGLE CUT FILE है वो DOUBLE CUT FILE के मुकाबले बढ़िया सरफेस फिनिश वर्क पीस या कंपोनेंट पर प्रोवाइड करती है। उसके बाद जो DOUBLE CUT FILE है, DOUBLE CUT FILE के केस में जो टीथ की रोज होती हैं वो दो होती हैं। यहाँ पर तो एक ही रो है, यहाँ पर दो रो होती हैं। एक तो बिल्कुल सिमिलर होती है जैसा SINGLE CUT FILE में है, दूसरा फिर दूसरी डायरेक्शन में होती हैं। तो दो रो होती हैं इसमें टीथ की। जो ये रो है ये फेस एक्सिस के साथ 70 डिग्री के करीब का एंगल बनाती है। मोस्टली तो ये 70 डिग्री और 80 डिग्री के बीच का एंगल हो सकता है। और जो दूसरी डायरेक्शन की जो टीथ हैं वो फेस के एक्सिस के साथ 50 डिग्री से के 60 डिग्री के बीच का एंगल वो बनाती हैं। एक प्रकार से इसमें जो दोनों टीथ होते हैं वो आपस में एक दूसरे को क्रॉस करते हैं। और जब भी DOUBLE CUT FILE का इस्तेमाल किया जाता है तो इस केस में ज़्यादा अमाउंट में मटेरियल रिमूव होता है और काफ़ी कह सकते हैं कि क्विकली, काफ़ी तेज़ी के साथ मटेरियल रिमूव होता है। लेकिन DOUBLE CUT FILE के द्वारा वर्क पीस या कंपोनेंट का जो सरफेस है उसमें हमें स्मूथ सरफेस नहीं मिलता। तो एक प्रकार से DOUBLE CUT FILE का प्रयोग हम नॉर्मल फाइलिंग के लिए करते हैं और इसे हम कोर्स टाइप फाइल के नाम से भी जानते हैं। जो कोर्स टाइप फाइल होती है उसमें जो ये वाला एंगल होता है ये 30 डिग्री से 35 डिग्री के बीच में हो सकता है और ये वाला जो एंगल है वो 80 डिग्री से 87 डिग्री के बीच में रहता है।
उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है CURVED Cut FILE. अब CURVED Cut FILE जो होती है, इसमें जो टीथ अगर हम देखें वो एक प्रकार से वो कर्व की फॉर्म में होते हैं और इसे विक्सन फाइल के नाम से भी जाना जाता है। और इस फाइल का प्रयोग हम जो सॉफ्ट मेटल के जो वाइड सरफेस होता है उसके ऊपर से मटेरियल को रिमूव करने के लिए करते हैं। सॉफ्ट मेटल जैसे एल्यूमिनियम, जिंक, कॉपर, ब्रास इत्यादि। उसके बाद है RASP CUT FILE. अब जो RASP CUT FILE है, इसमें अगर टीथ को देखें वो आपस में कनेक्टेड नहीं है। सभी जो टीथ हैं वो एक दूसरे से डिसकनेक्टेड हमें नज़र आ रहे हैं और जो टीथ हैं वो थिक होते हैं और ट्रायंगुलर शेप के टीथ इसके ऊपर ये बने होते हैं। तो रास्प कट जो फाइल होती है इसका प्रयोग हम वुड्स पे करते हैं, प्लास्टिक पे करते हैं, फाइबर पे करते हैं, हार्ड रबड़ पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो एनिमल्स के जो हॉर्न्स होते हैं, जो सींग होते हैं, अगर उनसे बना हुआ कोई भी अगर जो भी या कंपोनेंट है तो उसकी फाइलिंग भी इसी टाइप के फाइल से की जाती है। और जो एनिमल के जो हूफ होते हैं, जो खुर होते हैं, उनकी रबिंग भी RASP CUT FILE के द्वारा ही की जाती है। उसके बाद है SPIRAL CUT FILE. जो SPIRAL CUT FILE है, इसमें जो टीथ होते हैं वो थ्रेड की तरह ही होते हैं। जो थ्रेड होता है ना, उसी प्रकार से इस पे टीथ बने होते हैं। और इस प्रकार के जो टीथ की जो शेप है वो हम जो राउंड या फिर सेमी राउंड फाइल्स होती हैं वहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया file tool according to cut कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, उनकी स्पेसिफिकेशन क्या होती है और कहाँ उनका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।